Welcome to M L tutorial. आज इस लेक्चर से हम लोग sybms का एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है Basics of financial services. ये सब्जेक्ट चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट है। इसका मतलब है ये सब्जेक्ट सिर्फ उन स्टूडेंट्स को होता है जो bms में finance लेते हैं। मैंने इस चैनल पे business planning and entrepreneurial management इस सब्जेक्ट के भी लेक्चर्स अपलोड किए हैं। Business planning and entrepreneurial management ये कॉमन सब्जेक्ट है। अगर आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखा है तो पहले उसे देख लीजिए। आपको playlist की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर का टॉपिक है financial system and its functions. पहले देखते हैं financial system का मतलब क्या है। A financial system may be defined as a set of institutions, instruments and markets which promotes savings and channels them to their most efficient use. हमारे इकोनॉमी में जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं और फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, उन सबको कलेक्टिवली financial system कहते हैं। financial system का मेन काम होता है फाइनेंशियल रिसोर्सेज को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करना। I hope आपको financial system का मीनिंग क्लियर होगा। चलिए देखते हैं financial system के functions क्या-क्या होते हैं। Functions of financial system. First है पेमेंट system. Financial system हमें अलग-अलग पेमेंट मोड प्रोवाइड करती है। फॉर एग्जांपल, आपको अगर किसी को पैसे देने हैं तो आप गूगल पे कर सकते हो, पेटीएम यूज़ कर सकते हो, आप चेक दे सकते हो या डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी कर सकते हो। नेक्स्ट है pooling of fund. Financial system दो लोगों के बीच लिंक बनाती है। दुनिया में दो प्रकार के इंसान होते हैं, एक वो जिनके पास सेविंग्स होती है और दूसरे वो जिन्हें पैसों की ज़रूरत होती है। Financial system इन दो इंसानों के बीच एक लिंक बना देती है। फॉर एग्जाम्पल बैंक। बैंक लोगों से उनकी सेविंग कलेक्ट करता है और ज़रूरतमंद लोगों को लोन देता है। नेक्स्ट है transfer of resources. Financial system resources को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करती है। फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास कुछ सेविंग्स है तो उन सेविंग्स को मैं कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट कर सकती हूँ। इससे मेरे पास जो भी एक्सेस finance था वो finance किसी और के पास चला जाएगा और उसके बदले मुझे कुछ रिटर्न्स मिलेंगे।
नेक्स्ट है रिस्क मैनेजमेंट। Financial system आपका रिस्क भी मिनिमाइज करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है पर आपको इन्वेस्टमेंट की नॉलेज नहीं है तो आप म्यूचुअल फंड के एजेंट्स के थ्रू भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। म्यूचुअल फंड कंपनी के एक्सपर्ट्स आपके लिए इन्वेस्टमेंट प्लान करेंगे, जिससे आपका फाइनेंशियल रिस्क थोड़ा कम हो जाएगा। आपको और एक एग्जांपल देती हूँ, एल आई सी और जी आई सी, ये दोनों हमारे लाइफ के लिए और हमारे अदर एसेट्स के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी प्रोवाइड करते हैं, जिससे हमारे रिस्क मिनिमाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट है price information for decentralise decision making. Financial market investors को वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। फाइनेंशियल मार्केट्स में इन्वेस्ट करने वाले इन्वेस्टर्स अलग-अलग स्टेट और अलग-अलग कंट्रीज से हो सकते हैं, इसलिए सभी इन्वेस्टर को मार्केट के बारे में इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिले, इसलिए फाइनेंशियल मार्केट वेरियस पब्लिकेशन के थ्रू इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपने इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है price discovery process. Financial markets में बायर्स और सेलर्स का इंटरेक्शन होता है। इस इंटरेक्शन से बायर्स और सेलर्स को फाइनेंशियल असेट के प्राइस की इंफॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट है लिक्विडिटी। Financial system इन्वेस्टर को लिक्विडिटी प्रोवाइड करती है। लिक्विडिटी का मतलब होता है अपने इन्वेस्टमेंट को कैश में कन्वर्ट करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बैंक में अपने पैसों को सेव करते हो तो उन पैसों को आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो। फाइनेंशियल मार्केट्स में भी ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स होते हैं जो आपको हाई लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं। तो ये थे financial system के कुछ functions. आई होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.